Welcome friends, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, हर दिन आप सुनते होंगे ना। आज हम लोग कुछ स्पेशल क्लास देखने वाले हैं, मतलब कि आपकी जो भी टेट की परीक्षाएं होती हैं और सीटेट की परीक्षाएं, टेट और सीटेट के लिए विशेष क्लास होगी आपकी, जिसमें आप देखेंगे मैथ के कुछ महत्वपूर्ण ट्रिक जो कि आपकी लगभग सभी परीक्षाओं में आते हैं। ठीक है, तो ये जो क्लास होगी सभी के लिए महत्वपूर्ण होगी, एक प्रकार से मास्टर क्लास होगी। जो आप ट्रिक देखेंगे ये लगभग आपके सभी परीक्षाओं में आते हैं। हम लोग भिन्न से संबंधित सवाल देखेंगे, लेकिन ये जनरल सवाल नहीं है जो आप देख रहे हैं। ये सवाल बड़े अजीब से हैं, मतलब देखने में तो बहुत बड़े सवाल हैं, लेकिन इनका उत्तर आप सवाल देख के निकाल सकते हैं अगर आपका कैलकुलेशन तेज है तो। और परीक्षा में आप जानते हैं कि एक सवाल के पीछे मुश्किल से 20 या बहुत ज़्यादा 25-30 सेकंड का टाइम होता है। अगर आप पेपर कॉपी लेके हल करते हैं तो टाइम बीत जाता है। और कोई भी सवाल ऐसा नहीं होता जो किसी को ना आए, सभी लोग को आता रहता है, लेकिन फिर भी आप सेलेक्ट नहीं हो पाते, इसका कारण यही है। देखिए, तो इस तरह का सवाल हम कैसे करेंगे। सिंपल में भिन्न तो आपके पेपर में आएगी नहीं कि ऐसे दे दिया भाई 2/7 में 1/3 जोड़ो, इसको मान कितना होगा। अब सीटेट की परीक्षा हो या एसएससी की हो, इतना आसान नहीं। तो ये सवाल आपसे पूछे जाते हैं जो दिख रहे हैं। देखिए इसके लिए ट्रिक कैसे करेंगे। ट्रिक का फॉर्मेट देखिएगा। अगर ए सही बी बटा सी धन डी सही ई बटा एफ और धन जी सही एच अपान I dot dot ऐसे दिया गया है, तो इसके लिए मतलब इसी तरह का ये भिन्न है। इसका ट्रिक होगा ए धन ये डी और धन जी, इसको आप अलग कर लेंगे और प्लस ये बी अपान सी धन ई अपान एफ धन एच अपान आई और धन ये प्लस डॉट डॉट जो भी होगा, इसको आप अलग जोड़ लेंगे। देखिए ये आपको जोड़ने में भी आसानी होगी और आपका उत्तर भी आसानी से आ जाएगा। तो इसी ट्रिक को हम इसमें फॉलो करेंगे। पहले देखिए ये मान लीजिए कि ए का मान है, ये जी का है, ओ सॉरी डी का है, है ना, और ये जी का है। तो अलग कर लीजिए इसी ट्रिक के आधार पे। देखिए ये अलग हो जाएगा 1 + 3 + 8। अगर आपको किसी को कंफ्यूजन होगी दूसरा सवाल तक बिल्कुल समझ में आ जाएगा, पूरा क्लास देखिएगा। ये मैंने क्या किया, 1 को अलग कर लिया, 3 को और 8 को, मतलब जो भिन्नों के आगे लिखे हुए थे इनके, उनको मैंने अलग कर लिया, बस इतना किया है, कर लिया। बाकी बचता क्या है, यहाँ पर क्या था, 1/2 मान लेते हैं, जो भी रहा होगा, ठीक है। अब ये क्या बचा भिन्न में, 2/7 बचा, इसमें 1/2 बचा और इसमें क्या बचा, 1/3 बचा, है ना। अब आप इसको जोड़ लीजिए, इसको जोड़ लीजिए, अलग अलग आपका उत्तर हो गया। लेकिन जोड़ना आपका अगर आता है आपको तभी आप कर पाएंगे। तो 3 1 4 और 8 ये हो गया 12। ये थोड़ा सा आपके लिए दिक्कत होगा। देखिए लासा निकालेंगे कैसे, अगर आप देखें तो यहाँ पे जो भी संख्याएं हैं सभी अभाज्य संख्याएं हैं, मतलब ये किसी से कटेंगी नहीं। तो 7 दूना 14 और 14 3 कितना होगा 42, या 2 3 6 7 42, एलसीएम आएगा 42। आप सिंपल में यहाँ पे 42 लिख सकते हैं। और फिर क्या करेंगे, 7 से भाग देंगे तो 6 आएगा, 7 6 42, 6 का 2 में गुणा करेंगे तो 12 हो जाएगा। 2 से भाग करेंगे 42 में तो 21 आएगा, 21 का इसमें गुणा हो जाएगा 21। 3 से जब आप 42 में भाग करेंगे तो 14 आएगा, 14 का 1 में गुणा हो जाएगा, ये 14 हो जाएगा। समझ गए? ये काफ़ी दूर लग रहा है ना, इसको थोड़ा हम पास में लिख लेते हैं। ये देखिए 12 और प्लस इतना। अब इसी को हमें हल कर लेना है, ये आपके कैलकुलेशन पर डिपेंड करता है। लेकिन देखिए अगली क्लास में हो सकता है हम आपको इसका भी ट्रिक बता दें कि इसको कैसे जल्दी से हल करेंगे, ठीक है। यहाँ तो हम लोग सिंपल में देख रहे हैं। इसको जोड़ लेना है सभी को 12 प्लस करके, तो जब आप जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा 12 प्लस 4 1 5 2 7, और ये हो जाएगा 1 2 3 और 1 4, और ये क्या हो जाएगा 42। इसके नीचे 1 लिख लीजिए, इसी को हल करना है। फिर से देखिए एलसीएम कितना आ जाएगा, 42 आ जाएगा। अब इसको इसको हल करेंगे ना दोनों, तो ये नीचे हो जाएगा 42, और फिर क्या करेंगे 42 हो जाएगा। 42 जब इसको भाग करेंगे 1 से तो कितना आएगा, 42 आएगा, और 12 में गुणा हो जाएगा। तो 12 का 42 में गुणा करेंगे, आप कर लीजिएगा, 12 दूना 24, हासिल कितना आया 2, और 12 चौक 48, 2 50, और धन ये हो जाएगा 47, क्योंकि इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब आप जोड़ लेंगे तो 47 में 4 जोड़ेंगे हो जाएगा 51, यानी कि 551/42 आ जाएगा। कितना आएगा, 551/42 आएगा। अगर इसे आप भाग करना चाहें तो 42 से भाग करके देख लीजिए, सही बटा में आएगा। फिलहाल इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है तो डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। समझ गए ना? कहने का मतलब ये आप इस तरह से करेंगे, पेपर में जो भी ऑप्शन होगा उसी तरह से आप उसको लिखेंगे। अगर कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट कर सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं, वीडियो को रोक करके लिख लें। दूसरा सवाल में भी आप इसी तरह का ट्रिक लगाएंगे और इसको भी हल कर लेंगे। देखिए ट्रिक के अनुसार आपने देखा था जो सही बटा में आगे लगा हुआ नंबर है उसको अलग जोड़ लेंगे, मतलब कि हम क्या करेंगे 1 + 2 और ये प्लस दूसरा वाला 2, इसको अलग कर लेंगे। फिर बीच में प्लस लगा के जो भी भिन्ने हैं उनको वैसे लिख देंगे और ये आपका कुछ इस तरह सा हो जाएगा, समझ गए। इसको अलग जोड़ लीजिए, 2 2 4 1 5 हो जाएगा प्लस, और इनको सबको अलग कर लेंगे, एलसीएम निकालेंगे इन तीनों संख्याओं का कितना आएगा, आप हल करके देख लीजिएगा। 2 1 कम 2, 2 दूना 4, यानी कि 4 3 12 एलसीएम आएगा, है ना। क्यों आएगा? क्योंकि 2 और 4 का लासा कितना आएगा, 4 आएगा, और 4 और 3 का एलसीएम निकालेंगे तो 12 हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, टोटल 12 आएगा। अगर आपको लासा निकालने की ट्रिक नहीं आती है, आप सवाल देख के उसका एलसीएम नहीं बता सकते, तो कमेंट करिएगा, आपको हम उसकी क्लास भी दिखा देंगे। 12 में 3 से भाग देंगे 4 आएगा, 4 का 5 में गुणा करेंगे 4 5 20 हो जाएगा। फिर जब हम 12 में 2 से भाग करेंगे तो 6 आएगा, 6 का 7 में गुणा करेंगे ये 6 7 42 हो जाएगा, धन 4 का 12 में गुणा करेंगे भाग करेंगे तो 3 आएगा, 3 का 1 में गुणा करेंगे 3 हो जाएगा। अगर आपको एलसीएम नहीं आता, इन भिन्नों को जोड़ना घटाना नहीं आता, तो कमेंट करिएगा, हम आपको इसकी क्लास अलग से दिखा देंगे। इसको जोड़ लेंगे, ये 3 2 कितना हो जाएगा 5, और 40 20 60 5 65 हो जाएगा। और इस तरह से इसे आप इधर साइड में ला के लिख सकते हैं 5/1 धन 65/12, है ना, सही जुड़ा है ना। हल कर लीजिए, बस हो गया, आपका आंसर आ गया। इसको हम जोड़ सकते हैं, 12 एलसीएम आएगा, नीचे 12 लिख लें, और ये 12 पंचे 60 और धन 65, इस तरह से 60 60 120, ये 125/12 आ जाएगा। 3 से काटेंगे तो नहीं कटेगा, 5 से भी नहीं कटेगा। तो ये आपके ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपके सवाल में कहीं 125/12 दिए तो आप ऐसे छोड़ देंगे, लेकिन ये देखिए लाइक फ्रैक्शन है कि अनलाइक, आपने पढ़ा होगा बेसिक गणित में, ये अनलाइक फ्रैक्शन है, मतलब कि ये असमान भिन्न है, तो इसे ऐसे नहीं छोड़ सकते हैं। फिर हम इसमें भाग करेंगे 125 में 12 से, आप जानते हैं कितना बार जाएगा ये, 12 दहम्मा तो 120 हो जाएगा, पहले एक बार जाएगा 12 में, ये देखिए 0 आ गया। अब आपने 5 उतार लिया। कुछ लोग क्या करते हैं ऐसे छोड़ देते हैं, बट ऐसे नहीं छूटेगा, ये दशमलव भी नहीं ले जाना है। आप इसमें अभी भाग ले जा सकते हैं, कितना बार, ऊपर 0 बढ़ा लीजिए, 0 बार जाएगा अभी ये, फिर से 5 आ जाएगा। इस तरह से आप क्या लिखेंगे, 10 सही 5/12, कितना आएगा, 10 सही 5/12 इसका ऑप्शन हो जाएगा। जो भी आपके एग्जाम में जैसा भी दिया वैसा आप लिख सकते हैं। अगर आपको सिंपल वाली फ्रैक्शन का हल करना नहीं आता है तो आप कमेंट करिएगा, जैसे इतना का अगर आपको नहीं हल करना समझ में आया कैसे इसको किया तो बताइएगा, क्योंकि इसमें भिन्नों का ही सारा खेला है। एक क्लास चली थी अगस्त के महीने में, जिसको अभी तक 8 से 9 लाख लोगों ने देखा है, उसमें यही चीज़ पढ़ाया गया था। तो मानते हैं कि आप लोगों की इसमें काफ़ी प्रॉब्लम होती है, है ना। देखिए आगे कुछ सवाल हम आपके लिए दिखाएंगे, उसको आप लोग करेंगे।
देखिए अब आप लोगों ने समझ लिया होगा तरीका। यहाँ पे कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट का हमने आपको होमवर्क दिया है, ये आप लोग करके लेके आएंगे। अगर आप शाम 7 बजे वाली जीरो लेवल की गणित की क्लास इस समय देखते होंगे तो आप पक्का कर ले जाएंगे। ये क्लास पहले 5 बजे से होती थी, फिर 6 बजे से हुआ टाइम, लेकिन आप लोगों ने वोट किया था, हमने कम्युनिटी टैब में क्वेश्चन पोस्ट किया था कि आपको जो शेड्यूल है जीरो लेवल का कितना बजे अच्छा रहेगा, तो 65 से 70% लोगों ने माना कि शाम को 7 बजे ठीक रहेगा। इस वजह से अब ये क्लास 7 बजे से होती है। तो आप इन सबको हल करके व्हाट्सएप नंबर जो कि आपको ऊपर दिख रहा है, मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, इस पर आप सेंड करेंगे। अगर आपने क्लास ज्वाइन किया है तो आपका इसका सोल्यूशन सही है या गलत तुरंत बता दिया जाएगा। अगर नहीं ज्वाइन किया तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है ना। आज के लिए बस इतना ही। अगर आप हर दिन की क्लास चाहते हैं, टेट सीटेट का कंप्लीट मैथ सीखना चाहते हैं, पढ़ना नहीं, पढ़ना तो आप बहुत जगह पढ़ सकते हैं, अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप क्लास अवश्य ज्वाइन कर लें। बिल्कुल कक्षा 1 से लेकर के 12 तक की गणित सिखाने की हमारी जिम्मेदारी होगी। आप लोग हर दिन क्लास देखें और मित्रों को भी जोड़ें। तो आप सभी 60 से 70 हजार मित्रों को बहुत बहुत thank you. कृपया इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा जिससे उन्हें भी जानकारी मिल सके। फिर से अगली क्लास होगी, अभी 8 बजे से कक्षा 10 की NCERT math होगी, उसको भी देख लीजिएगा। फिर शाम को और सभी क्लास होंगी आपकी। जल्दी ही हम आपकी और भी विषय की क्लास उपलब्ध करवाएंगे। अगर आप हिंदी, बाल विकास और पर्यावरण वगैरह पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां से आप हमें Unacademy पर फॉलो कर सकते हैं। और PVR Study के ऑफिशियल फेसबुक पेज को भी अवश्य लाइक करें, जिससे आपको ये सभी क्लास फेसबुक पर भी दिख सके। अगर आप ये क्लास फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप वहाँ पर लिंक दी गई होगी, या आप सर्च करें यूट्यूब में PVR Study, वहाँ से यूट्यूब पर आएँ और पूरा देखें। एक बार फिर से आप सभी को बहुत बहुत thank you. इस क्लास को शेयर करके जाइएगा। इन्हीं बातों के साथ जय हिंद, जय भारत।